तो आज हम लोग सीखेंगे future perfect tense. Future perfect tense मतलब क्या होता है कि जो आगे चल रहा था वो हो गया है, जो आने वाला है वो भी क्या हो गया, अपना परफेक्ट हो चुका होगा। तो उसका पहचान क्या होता है, इंट्रोडक्शन क्या होता है, वो मैं आप लोग को बताता हूँ। जिस वाक्य के अंत में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे या चुकेगा, चुकूंगा या चुकेंगे आदि शब्द आए, वह वाक्य क्या होता है, future perfect tense कहते हैं। सिंपल सा क्या बोला उसको ध्यान से आप लोग सुनोगे तो आप लोग को एकदम क्लियर हो जाएगा। इसमें क्या बोला, जिस वाक्य के अंत में कोई सेंटेंस, कोई वाक्य बोलते हैं सामने वाला, तो उसे उसके लास्ट में क्या आना चाहिए, चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे या चुकेगा या चुकूंगा या चुकेंगे आदि शब्द आए, वह वाक्य क्या होता है, future perfect tense होता है या कहते हैं। सिंपल सी बात है। तो अब रूल इसका क्या होता है, रूल मतलब जैसे हम लोग का क्या होता है, हिंदी दिया रहता है उसका english में कैसे हम लोग ट्रांसलेट करते हैं, ये क्या होता है, रूल होता है। तो रूल क्या होता है, नियम। future perfect tense के अफर्मेटिव, अफर्मेटिव मतलब क्या होता है, साधारण, सेंटेंस मतलब वाक्य। अफर्मेटिव सेंटेंस का अनुवाद करते समय मतलब जो जिसे नॉट का यूज ना किया रहे, सबसे पहले क्या आता है, सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट मतलब क्या होता है, कर्ता, करने वाला सबसे पहले। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, जो हेल्पिंग वर्ब इसमें यूज होएगा वो आएगा। फिर मुख्य क्रिया का थर्ड फॉर्म यूज होता है। क्या होता है, मुख्य क्रिया का थर्ड फॉर्म यूज होता है। उसके बाद अब देखो इसमें हेल्पिंग वर्ब क्या होता है उसको आप लोग को मैं बताता हूँ। हेल्पिंग वर्ब क्या होता है future perfect tense का। तो हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, शैल have, और जहां शैल have के साथ किसके किसके साथ शैल have लगता है वो भी मैं आप लोग को बता देता हूँ। आई और वी, जो फर्स्ट पर्सन होता है उसी के साथ हम लोग क्या लगाते हैं, शैल have, और बाकी सबके साथ क्या लगाते हैं, विल है। सिंगुलर है या प्लूरल, सबके साथ हम लोग क्या लगा देंगे, will have. जो सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन हो सबके साथ क्या लग जाएगा, will have लग जाएगा। अब इतना हो गया। उसके बाद अफर्मेटिव, निगेटिव, इंट्रागेटिव और इंट्रागेटिव निगेटिव सबका मैं क्या किया हूँ, फार्मूला लिख दिया, जिससे आप लोगों को करने में english से हिंदी, हिंदी से english में करने में आसानी हो सके। सिंपल सा सब्जेक्ट प्लस अफर्मेटिव मतलब साधारण जिसके अंदर नॉट का यूज ना हुआ रहे, subject plus shall have will have plus main verb का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट दिया है। सिंपल सा इस तरीके से आप लोग को करना रहेगा। निगेटिव क्या होता है, निगेटिव जिसमें अंदर नॉट का यूज हुआ रहता है। सब्जेक्ट प्लस शैल will, अब देखो हैव इसके बाद आएगा, नॉट के बाद क्या होगा, हैव का यूज होगा। सब्जेक्ट प्लस, ध्यान से देखो सब्जेक्ट हम लोग लिखे, उसके बाद क्या लिखे, विल या विल या शैल not आएगा पहले, फिर उसके बाद क्या आएगा हैव, उसके बाद क्या आएगा मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट आएगा। ये हो गया इंट्रागेटिव। जी इंट्रागेटिव का मतलब होता है जिसके अंदर हम लोग क्या सामने वाला क्वेश्चन पूछता है, यस या नो में जवाब देना रहता है। इंट्रागेटिव will सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब आ जाता है, तो सिंपल सा विल या shall plus subject plus have plus main verb का third form plus object, last में क्या आता है क्वेश्चन मार्क आता है। उसके बाद क्या आता है इंट्रागेटिव निगेटिव। इंट्रागेटिव निगेटिव का क्या होता है, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब आता है विल और शैल, will या shall plus subject plus not plus have plus main verb का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, क्या आता है लास्ट में क्वेश्चन मार्क आता है। अब अभी क्या होता है अफर्मेटिव। अफर्मेटिव क्या होता है साधारण वाक्य एकदम सिंपल सा जिसके अंदर नॉट का यूज ना हुआ। और निगेटिव का भी लिया हूं, इंट्रागेटिव का भी लिया, इंट्रागेटिव निगेटिव का नहीं लिया हूं क्योंकि ये सेम होता है निगेटिव का, अफर्मेटिव का निगेटिव जैसा करते हैं और इसे सेम इसके अंदर भी करते हैं। तो सिंपल सा मैं अफर्मेटिव पहले आप लोग को बताता हूँ, फिर निगेटिव, फिर इंट्रागेटिव सबका। तो इधर फार्मूला लिख दिया हूँ, तो फार्मूला के हिसाब से करेंगे तो अच्छी तरीके से आप लोग को क्लियर हो जाएगा सब और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो सिंपल सा क्या आता है, पिताजी घर आ चुके होंगे, होंगे तो मतलब यहाँ आप पिताजी आ चुके होंगे, चुके होंगे आया, तो सिंपल से अपने को समझ में आएगा कि future perfect tense ही है। तो सिंपल से क्या है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इसमें कौन से है फादर, FATHER father. अब मैं पहले बताया आई वी के साथ बस हम लोग क्या लगाएंगे सेल लगाएंगे, और बाकी सबके साथ क्या लगाएंगे विल। तो सिंपल सा will have, will have आ गया। अब उसके बाद क्या बोला है आ चुके, आने को क्या होता है कम, तो कम का क्या होता है third form COME come to home. ये आपका हो गया क्लियर, आपको father will have come to home. अब इसे नेगेटिव सेंटेंस आता है पिताजी घर नहीं आ चुके होंगे। सिंपल सा मैं क्या बोलता हूँ सब्जेक्ट सबसे पहले आएगा, फिर क्या आ जाएगा शैल या will plus not, फिर उसके बाद क्या आएगा हैव आएगा। सिंपल सा एक एक थोड़ा थोड़ा करेंगे तो आपको भी क्लियर हो जाएगा अच्छी तरीके से। सिंपल सा पहले क्या आएगा फादर, सब्जेक्ट क्या है फादर, फादर, उसके बाद क्या आएगा शैल या will, शैल या विल, तो सिंपल सा will, will not आएगा, पहले क्या आ जाएगा नॉट। देखो सिंपल सा जो फार्मूला लिखा नॉट आएगा प्लस क्या आ जाएगा have, have लिख देते हैं। हैव लिखने के बाद क्या आएगा मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो अपने को मालूम है कम का क्या होता है COME होता है।
हो गया। उसके बाद क्या, कम टू, तो कहाँ आ गए होंगे, होम ना, घर, तो सिंपल सा होम, ये भी आपका हो गया सिंपल सा। अब क्या मैं पूछता हूँ क्वेश्चन, क्या पिताजी घर आ चुके होंगे? मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आप लोगों को, सिंपल सा पूछता हूँ, क्या पिताजी घर आ चुके होंगे? तो क्या आप लोग बोल सकते हो यस या नो? तो उसका भी मैं लिख के दिया हूँ। सबसे पहले क्या आएगा, हेल्पिंग वर्ब। तो हेल्पिंग वर्ब क्या है, क्योंकि पिताजी हैं तो इनका हेल्पिंग वर्ब क्या है, सिंपल सा will, will. उसके बाद क्या आ जाएगा, सब्जेक्ट, तो फादर, फादर आ गया। फिर फादर के बाद क्या लगाना है, have, have लग गया। उसके बाद क्या लगाना है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या है, कम का, COME, कम। उसके बाद क्या है, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कौन है, घर, तो होम लिख दो, टू होम, होम। और लास्ट में क्या लगाना है, क्वेश्चन मार्क। तो आप लोग को ये समझ में आ गया रहेगा, तो आपका भी क्या हो गया क्लियर आपका future perfect tense. तो अभी मैं एक बार और बता देता हूं आपको सिंपल सा तरीका जल्दी जल्दी में। future perfect tense का मतलब होता है जो आगे आएगा वो भी क्या हो जाएगा, हम लोग का क्लियर हुआ रहेगा, ऐसा अपना फील होता है। इसका इंट्रोडक्शन क्या होता है, उसको आपको जिस वाक्य के अंत में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे या चुकेगा या चुकूंगा या चुकेंगे आदि शब्द आए, वह वाक्य क्या होता है, future perfect tense कहते हैं। ये हो गया। उसके बाद रूल, इसका नियम क्या बोलता है, किसी चीज का कोई भी हम लोग काम करते हैं उसका एक रूल होता है, नियम होता है। तो ऐसा क्या होता है, future perfect tense के अफर्मेटिव सेंटेंस, क्या बोल रहा हूं ध्यान से सुनना, अफर्मेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव मतलब क्या होता है, साधारण एकदम सिंपल सा सेंटेंस बोलते हैं उसको अफर्मेटिव बोलते हैं। का अनुवाद करते समय सबसे पहले सब्जेक्ट, सबसे पहले क्या आता है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट मतलब क्या होता है, जो करने वाला है। इसमें देखो आपको मैं दिया था पिताजी घर आ चुके, इसमें सब्जेक्ट कौन होता है, पिताजी, जो काम करने वाला उसका नाम है फादर, पिताजी हो गया। इसमें भी क्या आएगा, सबसे पहले सब्जेक्ट जो करने वाला उसको, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब मतलब क्या होता है, जो लोग सहायक क्रिया यूज करते हैं, शैल या विल, इसको बोलते हैं। उसके बाद मुख्य क्रिया का थर्ड फॉर्म, मुख्य क्रिया मतलब जो काम हो रहा है उसका क्या होता है, थर्ड फॉर्म। तो सिंपल सा इसमें काम क्या हो रहा था, आने का ना, तो उसका कम केम कम, तो सिंपल सा हम लोग लगा दिए। तो इस तरीके से होता है उसका हेल्पिंग वर्ब शैल है, और शैल है मैं बता चुका हूँ, शैल है किसके साथ यूज होता है, आई वी मतलब फर्स्ट पर्सन, और will have second person और थर्ड पर्सन या प्लूरल है या सिंगुलर, सबके साथ क्या लगता है, विल, क्या लगता है, will have लगता है। तो ये भी आप लोग नोट कर लो।
एक ये हो गया और एक ए, दोनों आ गया। अब उसके बाद आता है आपको affirmative, negative, interrogative, interrogative, negative, simple सा आप लोग को मैं एग्जांपल लेके बताया तो वीडियो पूरा अच्छी तरीके से देखोगे, आप लोग को अच्छी तरीके से समझ में आएगा। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में क्या पढ़ेंगे, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो आप लोग भी इसको कर लो, उसके बाद मैं नेक्स्ट लेक्चर में आप लोग को ये वाला फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस पढ़ाऊंगा।